राधे राधे दोस्तों, और कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कुशल मंगल होंगे। मैं अर्चना सक्सैना आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल घर की रसोई में। आज मैं बनाने जा रही हूँ खीरे की सब्जी, जो कि बहुत ही स्पेशल है और इम्यूनिटी से भरपूर है दोस्तों। तो कृपया करके आप लोग भी बनाइएगा और इन्जॉय करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो पसंद आए तो कृपया करके उसको शेयर ज़रूर करिएगा। और चलिए बनाते हैं आज खीरे की सब्जी। दोस्तों आज हम खीरे की सब्जी बनाने जा रहे हैं और दो खीरे लिए हैं मैंने, और ये एक लहसुन की गांठ है, इसमें से हम सोलह से सत्रह कली निकालेंगे। और ये दो प्याज हैं और ये सात हरी मिर्चें हैं और ये थोड़ी सी अदरक है, दो हरी वाली इलायची है ये, और तीन से चार लौंगे हैं, और ये दालचीनी का टुकड़ा है दोस्तों, और ये सात से आठ काली मिर्चें हैं, और ये वही अपने रोज़ वाले मसाले, आमचूर पाउडर, गरम मसाला, तलने के लिए तेल और पानी। दोस्तों ये खीरे हमने इस तरह से काट लिए हैं, इस तरह से छोटा छोटा, और इसी तरह से आप लोग भी काटिएगा। आइए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने पैन को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। दो से तीन बूंद तेल डाला है दोस्तों हमने इस पे, सरसों का तेल है। इस तरह से आप लोग भी बनाइएगा। और ज़्यादातर सभी लोगों को डायबिटीज़ है और हार्ट के भी पेशेंट हैं, तो इसीलिए हम दो से तीन चम्मच ऑयल में ही अपनी सब्जी को बनाएंगे। इससे ज़्यादा हम तेल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। और ये हम अपने खीरे पहले इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक सेंक लेंगे, ताकि इनका पानी कम हो जाएगा। देखिए दोस्तों, ये इस तरह से हमारे खीरे, ये देखिए, ये इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं। और एक मिनट के लगभग हमें अभी इनको और इसी तरह से भूनते रहना है। और गैस हमारी लो टू मीडियम है।
ये देखिए, अब हम अपने खीरों को इसमें से निकाल लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। बस इतने ही ऑयल में हमको अपनी सब्जी बनानी है। ये दोस्तों सरसों का तेल है। दोस्तों अब हम गैस को अपनी बिल्कुल सिम कर देंगे और अब इसमें अपने मसाले ऐड करेंगे। दोस्तों इसमें हम सबसे पहले हींग डालेंगे। हींग हमारी भुनने लगी है। अब हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा अच्छे से भुन जाए फिर हम इसमें अपने मसाले डालेंगे जो कि हमने अभी पीसे हैं। दोस्तों अब हम इसमें अपना जो अपना मसाला पीस के रखा था वो डालेंगे। खीरे का अपना कोई फ्लेवर नहीं होता दोस्तों, इसीलिए हमने खीरे को गार्लिक फ्लेवर दिया है। आप लोग चाहें तो लहसुन ना भी डालें, उसके बदले आप लोग हींग डाल सकते हैं। इस तरह से अपने मसाले को लो टू मीडियम फ्लेम पर हम भूनेंगे। ये हमारा मसाला भुनने लगा है। अब हम इसमें अपने सूखे मसाले ऐड करेंगे। हम सबसे पहले डालेंगे हल्दी पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और ये एक चम्मच पिसा हुआ धनिया, आधी चम्मच आमचूर पाउडर। आप लोग चाहें तो टमाटर डाल सकते हैं। और हम इसको भून लेंगे अच्छी तरह से। इसमें हम कसूरी मेथी डालें कसूरी मेथी डालेंगे, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है दोस्तों कसूरी मेथी डालने से। और इसको भी हम भून लेंगे। आज की सब्जी दोस्तों इम्यूनिटी से भरपूर है, तो आज की सब्जी के लिए आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट करें और आप लोग भी बनाएं। ये देखिए मसाला हमारा अच्छी तरह भुन गया है। अब हम इसमें अपने खीरे को ऐड कर देंगे और उसको भी भून लेंगे। ये देखिए ये हमारा मसाला खीरे पे अच्छी तरह से कोट हो गया है। ये देखिए, अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। आप लोग जैसा नमक खाते हो उसी हिसाब से इसमें नमक ऐड करें। और अब हम इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसको पानी डालकर पाँच से सात मिनट के लिए पकने को पकने के लिए छोड़ देंगे इस तरह से। चलिए दोस्तों, पाँच सात मिनट हो गए हैं। अब हम अपनी सब्जी को चेक कर लेते हैं गली की नहीं। इसको गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए, ये इस तरह से गल जाएगी। और अभी पाँच से सात मिनट के लिए और रख देते हैं। अच्छी तरह से जो भी पीस रह गए होंगे वो भी गल जाएंगे। चलिए दोस्तों, और सब्जी देखते हैं अपनी। अब ये देखिए, इस सब्जी को आप इसी तरह से बनाइएगा, ये इस तरह से। और ये देखिए, सब्जी बनके हमारी सब्जी तैयार है। ये देखिए, गल भी गई है अच्छे से। अब हम इसमें हरे धनिया डालेंगे। मेरे पास ताज़े हरे धनिया नहीं है, ये सूखे हुए हरे धनिया हैं, मैं वो ही डाल रही हूँ। आप लोगों के पास ताज़ी हो तो आप लोग ताज़ी हरे धनिया डालिएगा। और थोड़ा सा गरम मसाला, आधी चम्मच से भी कम, खुशबू के लिए। बस अब हम इसको चला देंगे और गैस हम अपनी बंद कर देंगे। अब सब्जी हम अपनी सर्व कर लेंगे। दोस्तों, ये हम इसको अपने दूध की जो मलाई होती है उसी से इसको हम गार्निश कर रहे हैं। आप लोग चाहे तो करें या ना चाहें तो ना करें।
तो दोस्तों, आज की ये खीरे की सब्जी की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी और आप लोग भी बनाइएगा, अपने परिवार वालों को खिलाइएगा बना के। और ज़रूरी नहीं कि आप लोग भी मलाई डालें, मैंने तो फ़ोटो खींचनी है इसीलिए मलाई डाली है, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। भी कम ऑयल की सब्ज़ी है, दो चम्मच तेल में बनी है, आप लोगों ने खुद देखा है दोस्तों। और आप लोग भी बनाइएगा, खाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।